दिल्ली शराब घोटाले में तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव की बेटी और भारत राष्ट्र समिति के नेता के कविता से ईडी ने दिल्ली में पूछताछ की। कविता से ईडी ने दिल्ली के शराब घोटाले को लेकर सवाल जवाब किए। दिल्ली वाके उनकी रिहाइशगाह पर बीआरएस कारकुनान ने जमकर के कविता की हिमायत में नारेबाजी की। ईडी के सामने पेशी से पहले दिल्ली वाके केसीआर के घर पर भारत राष्ट्र समिति के नेताओं, सांसदों और विधायकों का जमावड़ा देखने को मिला। वहीं इस मामले पर ज्यादा जानकारी के लिए सीधे ले चलते हैं आपको हमारे नुमाइंदा मोहित शुक्ला के पास।
शराब घोटाले को लेकर बीआरएस की नेता और केसीआर की बेटी के कविता से लगातार ईडी पूछताछ कर रही है। मैं इस वक्त ठीक ईडी के दफ्तर के बाहर खड़ा हूं और आप देख सकते हैं ये ईडी का दफ्तर है और कहीं ना कहीं इसके अंदर के कविता से पूछताछ चल रही है। सुबह लगभग ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर के कविता यहाँ पर पहुंची। ईडी ने उनको आज ग्यारह मार्च है, आज को आज के लिए उनको नोटिस दिया हुआ था और आज उन्होंने पूछताछ में सहयोग करने की बात कही थी। इससे पहले नौ मार्च को उनको बुलाया गया था, लेकिन उन्होंने कहा कि वो दिल्ली में महिला आरक्षण बिल को लेकर एक धरना दे रही हैं, जिसकी वजह से उनको कुछ टाइम चाहिए, जिसके बाद उनको ईडी की तरफ से टाइम दिया गया। दो दिन बाद फिर से बुलाया गया और आज आज वो डेट है ग्यारह मार्च, जब उनको यहाँ पर पूछताछ के लिए बुलाया गया है। साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि कविता से पूछताछ चल रही है, तो इस ईडी के पूरे दफ्तर को बैरिकेड कर दिया गया है चारों तरफ से। बहुत स्वागत है, क्या नाम है आपका?
नागेश है, गज्जल नागेश है मेरा नाम।
आ, सर मुझे एक बात बताइए, जिस तरीके से आज ईडी पूछताछ कर रही है उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, क्या लग रहा है आपको?
यह हमारा कविता जी के ऊपर जो आरोप है निराधारण है। ये कविता जी को पॉलिटिकल दबाव करने का वजह से, पॉलिटिकल माराने के वजह से, पॉलिटिकल उसको पाँव खींचने के वजह से ये काम है। मगर आज भारतीय जनता पार्टी आप लोग 2014 से देख रहे हैं, कोई पॉलिटिकल पार्टी उन लोगों से आगे नहीं बढ़ना, कोई पॉलिटिकल देश के अंदर नहीं रहना, पूरे पॉलिटिकल पार्टी को ख़त्म करने के वास्ते ये ऐसा काम कर रहे हैं।
जी।
और जो ईडी दो, सीबीआई दो, जो एजेंसीज केंद्र के जो एजेंसीज दो, पूरे भारतीय जनता पार्टी का अनुबंध समस्या का जैसा काम कर रहा है।
आ, सर तेलंगाना में कहाँ से आए हैं आप?
मैं हैदराबाद का हूँ, तेलंगाना।
जी सर आपसे जानना चाहूँगा, क्या नाम है आपका और आप यहाँ पर किस वजह से मौजूद हैं?
मेरा नाम नारायण रेड्डी है, मैं करीमनगर से आया हूँ।
जी आपको क्या लगता है जिस तरीके से ईडी ने पूछताछ के लिए के कविता को अब बुलाया है, तो आपको क्या लगता है कि के कविता से ईडी जो पूछताछ कर रही है वो किस एंगल से कर रही है, और जो आप लोग आरोप लगा रहे हैं कि कहीं ना कहीं राजनीतिक दबाव है, क्या कहेंगे?
कुछ नहीं, ये पूरा झूठ है, कुछ नहीं होता। लीगली पूरा क्लियर है, विदाउट एविडेंस है। खाली ऐसे सताने के लिए, पॉलिटिकली सफ़र करने के लिए कर रहे।
चलिए, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो बीआरएस के जो समर्थक हैं वो भी यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और के कविता की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं राजनीति के तहत ऐसा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक समझने वाली बात है कि दिसंबर में इसी साल दिसंबर में तेलंगाना के अंदर चुनाव है और कहीं ना कहीं बीआरएस ये आरोप लगा रही है कि भारतीय जनता पार्टी को ये आ, पता है, क्योंकि जिस तरीके से पिछले इलेक्शन में देखिए आप भारतीय जनता पार्टी को सीटें मैसर नहीं हुई थी, लेकिन कहीं ना कहीं आ, पिछले चुनावों में तिरसठ और उसके बाद फिर तिरासी जो आ, ये आंकड़ा है ये कहीं ना कहीं बीआरएस को मिला था। 119 सीटें हैं तेलंगाना के अंदर। समझने वाली बात है कि तेलंगाना के अंदर 119 सीटें हैं जिसको लेकर बीआरएस बहुत मजबूत है। कांग्रेस की अगर आप सीटों की बात करेंगे तो 19 और 21 ये वो आंकड़ा था जो उनको विधानसभा के अंदर मिला था। तो कहीं ना कहीं बीआरएस ये आरोप लगा रही है कि तेलंगाना के अंदर बीजेपी मजबूत नहीं है, बीजेपी अपने आप को मजबूत कर रही है और इसके लिए वो ईडी और सीबीआई और जो दूसरी सेंट्रल एजेंसियां हैं उसका कहीं ना कहीं उपयोग कर रही है। के कविता ने यहां पर यह भी कहा है कि एनआईए ने 500 से ज्यादा बार कहीं ना कहीं उनके जो कार्यकर्ता हैं उनको बुलाया है, उनको परेशान किया है और 16 से 17 ये वो फिगर है, 16 से 17 ये वो नाम है, 16 से 17 ये वो लोग हैं जिसको कहीं ना कहीं ईडी ने, सीबीआई ने अलग अलग तरीके से पूछताछ के लिए बुलाया और उनको कहीं ना कहीं राजनीतिक तौर पर परेशान किया, ये आरोप लगा रही है के कविता। फिलहाल आरोप कुछ भी हो, लेकिन अभी इतना है जरूर कि ईडी के दफ्तर में कविता मौजूद है और उनसे लगातार पूछताछ चल रही है। हम शाम तक यहाँ पर मौजूद हैं, लगातार आपको दिखाएंगे कि आखिरकार के कविता और ईडी की ईडी जब के कविता से पूछताछ करेगी उसके बाद क्या तफ्तीश में क्या कुछ सामने निकल कर आएगा, किन किन मुद्दों मुद्दों पर लेकर बात होगी, किन किन बिंदुओं पर सवाल किए जाएंगे और आखिरकार ईडी कौन कौन से वो सवाल पूछेगी। शाम तक बहुत कुछ तस्वीर साफ हो जाएगी।